तो दोस्तों तो स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशनल न्यूज़ के बदावत सबसे खतरनाक वाले न्यूज़ में। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के तहत जितने भी छात्र एवं छात्राएं आप लोगों ने काउंसलिंग और रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा है बिहार DElEd का, ठीक है। तो हम लोग आज बात करने वाले हैं बिहार DElEd का जो आप लोग का आज रिजल्ट आने वाला था फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का, वह क्या कर दिया गया है, आप लोगों को एक्सटेंड कर दिया गया है, यानी कि बढ़ा दिया गया है। कब आएगा आप लोगों का रिजल्ट तो उसका भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाएंगे। और जितने भी छात्र एवं छात्राएं किसी कारणवश उनका काउंसलिंग नहीं हो पाया है तो आज यानी कि 12 नवंबर शाम 5 बजे तक क्या करवा सकते हैं, अपना काउंसलिंग करवा सकते हैं, क्योंकि लिंक Activate कर दिया गया है। क्योंकि बहुत बहुत सारे ऐसे छात्र और छात्रा जिनका रजिस्ट्रे काउंसलिंग और रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया, उनके लिए क्या कर दिया गया है, बिहार बोर्ड ने डेट को एक्सटेंड कर दिया गया। तो चलिए अब आप लोग को बिना टाइम वेस्ट किए हुए वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ, जहाँ पे आप लोग को साफ-साफ मेंशन किया गया है कि आप लोग का रिजल्ट कब आएगा फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का। तो चलिए आपको दिखा। तो दोस्तों आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे साफ-साफ लिखा गया है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की यह क्या है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। और इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको बताया गया है कि जो बिहार DElEd का सेशन कौन सा है, 22-24 का आप लोग का जो काउंसलिंग और रजिस्ट्रेशन बहुत सारे छात्र एवं छात्राओं का छूट गया किसी कारणवश, उन लोगों को क्या कर दिया गया है, डेट बढ़ा दिया। आप लोग देख सकते हैं 10-11 को ही आप लोगों को बढ़ाकर कब तक कर दिया है गया है, तो आप लोग देख सकते हैं 11 और 12 तक, यानी कि आज तक आप लोग काउंसलिंग करवा सकते हैं, ठीक है। अब आप लोग का रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं तो रिजल्ट की डेट भी क्या कर दिया गया आप लोग को अनाउंसमेंट कर दिया गया। आप लोग का रिजल्ट कब आएगा तो आप लोग का रिजल्ट आएगा 14 नवंबर को जारी कर दिया जाएगा फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं समान कोटि ये सब इन लोगों का क्या है, आप लोग का DElEd में नामांकन हेतु दिनांक 11 से 12 तक समिति की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन जमा कर सकते हैं। तो आप लोग का रिजल्ट तो पता चल ही गया होगा कब आने वाला है। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही अपडेट के साथ नेक्स्ट डे।